हेलो एवरीवन, आज 6 मई और आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम मिष्टान फूड लिमिटेड के बारे में, जिसको करीब मैं छः से सात रुपए के आसपास से रिकमेंड कर रहा हूँ। फिलहाल देखेंगे तो अठारह रुपए के आसपास आ चुका है और इसमें आज के दिन देखा जाए तो करीब दो परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। क्या स्टॉक को बाई कर लेना चाहिए, बाई करके इसको होल्ड करना चाहिए, सेल करना चाहिए, पूरा बताऊंगा आज के इस वीडियो में। उससे पहले व्यूअर्स मैं आपको बता दूं, मैंने रेतन टीएमटी आपको रिकमेंड करा था करीब एक से दो दिन पहले। देख सकते हो उसमें एक अच्छी खासी रैली देखने को मिल रही है। अगर आप आज के दिन देखें तो दस से ग्यारह परसेंट की तेजी देखने को मिल रही है। पांच दिन के अंदर देखें तो स्टॉक करीब उनतीस से तीस परसेंट रिटर्न दे चुका है। और मैं लगातार वीडियो बना रहा हूँ स्टॉक के ऊपर लगातार एक हफ्ते से, और मैंने आपको कहा था स्टॉक आराम से आपको दो हज़ार चौबीस के अंदर डबल टिबल होते हुए देखने को मिल सकता है। अभी भी इसमें मेरी कोई दो राय नहीं है, आराम से स्टॉक आपको यहाँ से डबल होते हुए देखने को मिल सकता है। पर किस प्राइस पे बाई करना है मैंने उस पर वीडियो बना रखा है, मैं चैनल जाके जरूर से देखेगा। बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की तरफ। तो मिष्टान फूड अगर आप देखेंगे तो साल भर के अंदर करीब स्टॉक करीब सात रुपए के आसपास ही ट्रेड करता हूँ। मैं लगातार इस पर भी वीडियो बनाई थी मैंने पहले, और मैं व्यूअर्स ऐसे ही नहीं बोल रहा हूँ, मैं जितने भी स्टॉक रिकमेंड करता हूँ या फिर मैं जो बोल रहा हूँ आपको, मैंने सभी वीडियो बना रखी है, आप हमारे चैनल जाके देख सकते हैं। आप देखेंगे मिष्टान फूड तो पांच दिन के अंदर उल्टा गिराई है तीन से चार परसेंट। बेसिकली जो स्टॉक है एफएमसीजी सेक्टर से बिलोंग करता है। अगर आप एक महीने में देखें तो स्टॉक ग्यारह से बारह परसेंट गिराई है, छह महीने में देखें तो अड़तीस परसेंट रिटर्न देखने को मिल रहा है, जो कि कम नहीं होता है, पर मिष्टान फूड के हिसाब से देखिए तो कम देखने को मिल रहा है। साल भर में one forty seven percent return दे चुका है। एक अच्छी खासी रैली का बाद आपको एक अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिल रहा है। अभी भी स्टॉक आराम का आराम से आपको शॉर्ट टर्म के अंदर पच्चीस रुपए तक जाते देखने को मिल सकता है, जो कि मैंने आपको पुरानी वीडियो के अंदर कहा था। आप देखेंगे इसका मार्केट के वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइनटीन करोड़ का देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा है इसके प्राइस के हिसाब से। स्टॉक भी सेवन पॉइंट ट्वेंटी एट का एक अच्छी खासी रैली के बाद भी अभी भी स्टॉक अंडर वैल्यूड है। वहीं अगर आप ये कॉम्पिटिटर्स देखेंगे तो आपको वरुण बीवरेज देखने को मिल जाएगा, बीकाजी हो गया, उसके बाद एल टी फूड हो गया, अवंता फीड्स हो गया, ऐसी बड़ी बड़ी कंपनियां देखने को मिलने वाली है। उनके हिसाब से स्टॉक भी इसका अभी भी बहुत ही कम है और सबसे अंडर वैल्यूड स्टॉक है एफएमसीजी में अगर आप देखते हैं तो सेवन पॉइंट ट्वेंटी एट का इसका पी देखने को मिल रहा है। वहीं अगर आप इनका सेल्स देखेंगे तो इनका सेल्स था जून टू थाउजेंड सिक्सटीन में सेवेंटी एट हुआ करता था, जो कि फिलहाल अब अगर आप अभी देखते हैं दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में थ्री थर्टी वन हो चुका है। यहाँ अच्छा खासा सेल्स में जंप देखने को मिल रहा है और प्रॉफिट और टैक्स भी बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, वन से नाइन, टू से नाइन्टी फाइव हो चुका है। और वहीं अगर आप देखेंगे कैश फ्लो, तो कैश फ्लो देखते हैं इनका यहाँ मार्च का शो नहीं हुआ अभी तक, टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का ही अभी है, रिजल्ट अभी तक डिले कर रहे हैं ये। उसके बाद देखेंगे तो अभी ये भी माइनस में देखने को net cash flow, net cash flow इनका माइनस वन करोड़ का, जो कि थोड़ा सा खराब है। शेयर पैटर्न देखते हैं तो जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन में फोर्टी नाइन पॉइंट ट्वेंटी एट थी प्रमोटर की होल्डिंग, जो कि फिलहाल मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में फोर्टी एट पॉइंट थर्टी एट हो चुकी है। तो प्रमोटर की होल्डिंग थोड़ी सी यहाँ पे डिक्रीज होते देखने को मिल रहा है, पर इसका ये मतलब नहीं है स्टॉक खराब है, ज्यादा घटा नहीं है। एफ आई की देखते हैं जीरो थी, जो कि फाइव पॉइंट टू हो चुकी है। एक अच्छी खासी रैली के बाद भी फोरेन इन्वेस्टर इसमें अपनी एंट्री को बढ़ाते हुए देखने को मिल रहे हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। पब्लिक की देखते हैं अगर आप तो पहले फिफ्टी पॉइंट सेवेंटी टू थी, जो कि फिलहाल देख सकते हैं फोर्टी सिक्स पॉइंट सिक्सटी हो चुकी है। तो शेयर होल्डर पैटर्न में इसकी कोई दिक्कत नहीं है, फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। मार्केट कैप में भी देखते हैं एक अच्छा खासा मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। स्टॉक पी भी इसका ठीक ही है, चार्ट देखें तो कोई ज्यादा रिस्की देखने को नहीं मिल रहा है, एक अच्छा खासा करेक्ट हो चुका है अपने ऑल टाइम हाई के आसपास से।
तो पर्सनली इस स्टॉक को मैं लेके बहुत ज़्यादा बुलिश हूँ, पर फ्रेश एंट्री आपको फिलहाल नहीं लेनी। मैंने पुरानी वीडियो में भी आपको कहा था आपको सोलह रुपए के आसपास में एंट्री लेनी है, पूरा पैसा एक बार में नहीं लगाना है, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी बाई करते रहना है, जिससे स्टॉक गिरेगा भी तो आपकी बाइंग प्राइस कम से कम होगी। सो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।